तो गाईज क्या आपने ये तीन रुपए का नीमबू पानी का भी पीया हैं आज मेरे दुकान में बहुत सारा सामान खतम हुआ था तो मैं फटफट उसकी लिष्ट बनाने लगता हूँ तब भी दुकान में कस्टमर आता है जिससे काच चाहिए थी तो मैं उससे पाच तो पानी बॉटल की डिमांड बहुत होती है तब दुकान में एक कस्टमर आ जाता है जिससे दस रुपए वाला दही और दस रुपए वाला अद्रक पेश चाहिए था तो मैं उससे दही और अद्रक पेश लाकर दे देता हूँ फिर मैं अपनी बैग और एक्टिवा लेकर होलसेल शॉप निकल जाता हूँ लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी तो मैं उससे किक मार कर स्टार्ट कर देता हूँ और दुकान पोच जाता हूँ और दुकान से सारा सावन लेकर घर आ जाता हूँ जिसके बाद मैं किक करकर गाड़ी से सारे सावन को उतर कर पानी के बॉक्स लाग कर ठक जाता हूँ जिसके बाद मैं गर्मी से खुद को हाइडरीट करने के लिए दुकान से ये नीमबू पानी के पैकेट लेकर आता हूँ इसमें शक्कर और काला नमुक भी होता है जिस बाद से इस नीमबू पानी की टेश्ट बहुत अच्छी लगती है